Hello dear students, welcome back to organized knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 74 for class 10th, विषय विज्ञान है। और ये worksheet आपके लिए 24 जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है स्टूडेंट्स, उसमें हम चैप्टर 9 जो है हमारा अनुवांशिकता और एवं जैव विकास, उसी को कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए बच्चों, क्या दिया गया है आज की worksheet में। आज की worksheet का हमारा टॉपिक है मनुष्य में लिंग निर्धारण। अभी तक हमने पढ़ा, हमने एक संकर क्रॉस पढ़ा, हमने द्विसंकर क्रॉस पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे कि मनुष्य जो है उनके अंदर लिंग निर्धारण कैसे किया जाता है। तो मनुष्य की प्रत्येक कोशिका में 23 जोड़े गुणसूत्र होते हैं, यानी टोटल कितने होते हैं? टोटल 46 होते हैं, 23 जोड़े होते हैं। इन 23 जोड़ों में से 22 जोड़े ऑटोसम यानी काय सूत्र कहलाते हैं। तो यानी देखो बच्चों, 23 जोड़े होते हैं, 22 क्या कहलाएंगे? ऑटोसोम कहलाते हैं। और एक जोड़ा जो है वो लिंग गुणसूत्र का होता है, यानी जो 23वां जोड़ा होता है वो लिंग गुणसूत्र यानी वही जो है लिंग का निर्धारण करता है। ठीक है, पुरुषों में लिंग गुणसूत्र की जोड़ी को छोड़कर मानव गुणसूत्रों के सभी जोड़े पूर्ण हैं। क्लियर। इन लिंग गुणसूत्रों के लिए महिलाएं समयुग्मजी होती हैं क्योंकि उसमें दोनों समान होते हैं। यानी अगर हम देखिए 22 तो पुरुष और महिलाओं दोनों में समान होते हैं, लेकिन अगर हम 23 जोड़े की बात करें तो महिलाओं के अंदर ये क्या होता है, XX होता है, और पुरुषों में ये XY होता है। ठीक है, यानी महिलाओं के अंदर तो जो है ये क्या रहेगा, XX रहेगा, और पुरुषों में क्या होता है, ये XY होता है। सो क्योंकि उसमें दोनों समान होते हैं अर्थात XX। दूसरी ओर पुरुष जो है विषम युग्मजी होते हैं। तो हमने पिछली worksheet में पढ़ा था समयुग्मजी यानी एक जैसे, यानी जैसे TT हो गया, ठीक है, और विषम युग्मजी जैसे TT हो गया, ये हमने पिछली worksheet में भी पढ़ा था। तो पुरुष जो है वो विषम युग्मजी होते हैं क्योंकि उनके पास X के साथ एक छोटा गुणसूत्र होता है Y। ठीक है, इस तरह का जो है ये क्या है, Y गुणसूत्र है, और ये क्या होते हैं, X गुणसूत्र होते हैं। तो इससे पता चलता है कि मादा केवल एक प्रकार के युग्मक का उत्पादन कर सकती है। तो मादा केवल जो है एक ही प्रकार के युग्मक का उत्पादन करते हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता। इससे पता चलता है कि मादा जो है जो केवल एक प्रकार के युग्मक का उत्पादन करती है जो कि X है, जबकि नर दो प्रकार के युग्मक उत्पन्न करता है, X और Y। तो अब जब युग्मनज के दौरान एक बच्चे को हमेशा माँ से क्या मिलेगा, X मिलेगा, और लेकिन बच्चे का लिंग जो है पिता से मिले गुणसूत्र से निर्धारित होता है, यानी माता से तो हमेशा X मिलेगा, बच्चे के पिता से उसे X गुणसूत्र प्राप्त होता है तो वह पुत्री होगी, और उसे Y प्राप्त होता है तो पुत्र होता है। ठीक है, इस प्रकार एक बच्चे का लिंग केवल पिता द्वारा योगदान किए गए शुक्राणु पर निर्भर करता है, न कि माता द्वारा दिए गए अंड पर। यही नहीं, नर एवं मादा बच्चे होने की संभावना भी कितनी होती है, 50-50% होती है। तो अब हम इसको समझेंगे। तो हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि जो 23वां जोड़ा है उसके अंदर मादा जो है, मादा के अंदर क्या होते हैं, XX ही होते हैं, और 23वां जोड़ा पुरुष के अंदर होता है वो XY होता है। अब यहाँ से जो युग्मनज बनेंगे XX XY, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से देखिए मान लीजिए एक मादा है XX और पुरुष है XY, यहाँ से जो है क्या बनेंगे, युग्मक हमेशा मादा से X ही मिलेंगे और जो पिता है उससे युग्मक क्या मिलेंगे, X और Y। अब यहाँ पे क्या होगा, जब हम इसको जो है बनाएंगे, ये हो गया X और ये X और ये यहाँ पे होगा, ठीक है, X और यहाँ पे रहेगा Y। तो अब अगर हम देखें तो देखिए XX बनेगा, इससे भी X बनेगा, इससे भी XY, इससे भी XY। यानी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर जो है XX बनता है, यानी पिता से जो है क्या मिलता है, X मिलता है, तो क्या बनेगा, पुत्री में जो है पैदा होती है, और अगर पिता से Y मिलता है तो पुत्र पैदा होता है। तो यानी जो स्त्री को जो आप कह सकते हो जिम्मेवार ठहराया जाता है लड़की होने के कारण, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बच्चों, 50-50% चांस होते हैं लड़का या लड़की होने के। और ये भी जो पुरुष होता है उसके द्वारा प्राप्त गुणसूत्र पर निर्भर करता है। तो मानव में लिंग निर्धारण हम पढ़ चुके, पिता माता, ठीक है, XY पिता से मिलेगा XX, तो यहाँ पे XY और यहाँ पे X होगा। तो 50% चांस जो है वो पुत्री के होते हैं और 50% चांस जो है वो पुत्र के रहते हैं। अब आपको यहाँ पर कुछ रोचक तथ्य भी दिए गए हैं। पहला है, कुछ सरीसृपों में जिस तापमान पर निषेचित अंडे रखे जाते हैं वह यह निर्धारित करता है कि अंडे में विकसित होने वाले जानवर नर होंगे या मादा होंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए, यानी यहाँ पर किस पर निर्भर करा, इस पर तापमान पर निर्भर किया। कुछ जानवर जैसे घोंघे लिंग बदल सकते हैं, यह दर्शाता है कि लिंग हमेशा अनुवांशिक रूप से निर्धारित नहीं होता। तो कुछ जानवर जो है वो अपना लिंग बदल भी सकते हैं। तो इन दोनों एग्जाम्पल के आधार पर हम कह सकते हैं कि जो लिंग है वो हमेशा अनुवांशिक रूप से निर्धारित नहीं होता है। तीसरा है, पक्षियों में मादा विषम युग्मजी होते हैं, अर्थात उनमें ZZW गुणसूत्र होते हैं, जबकि नर में ZZ होते हैं। तो यानी जो मानव में होता है उससे जो है उल्टा किसमें होता है, पक्षियों में होता है। मादा में तो अलग होते हैं लेकिन नर में सारे समान होते हैं। कुछ कीटों में नर के जोड़े की बजाय केवल एक लिंग गुणसूत्र होता है, ठीक है। नर में जो है उसकी बजाय क्या होता है, एक ही लिंग गुणसूत्र होगा। तो अब यहाँ पे आपको कुछ प्रश्न दिए गए हैं, 5 प्रश्न हैं जिनके आंसर हम वन बाय वन करेंगे। पहला प्रश्न है, हमारे समाज में एक महिला को लड़की को जन्म देने के लिए उत्तरदायी ठहराया जा रहा है, क्या आप इस कथन से सहमत होंगे, क्यों और क्यों नहीं?
तो हम इस कथन से सहमत नहीं है, क्योंकि मादा केवल एक प्रकार के युग्मक का उत्पादन कर सकती है, जबकि नर दो प्रकार के युग्मक उत्पन्न कर सकते हैं, जो है एक्स और वाई। युग्मनज के निर्माण के दौरान एक बच्चे को हमेशा माँ से एक्स गुणसूत्र प्राप्त होता है, लेकिन बच्चे का लिंग पिता से मिले गुणसूत्र से होता है। तो ये जो है बिल्कुल गलत है, जो लड़की को जन्म देने के लिए एक महिला को उत्तरदायी ठहराया जाता है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न 2 है, हम मनुष्यों में नर और मादा संतानों की संभाव्यता का निर्धारण कैसे करेंगे? एक क्रॉस की मदद से दिखाएं। तो स्टूडेंट्स आप यहाँ से इसको करेंगे मानव में लिंग निर्धारण, ठीक है, पिता माता जनक हैं और युग्मक बनेंगे, और इस तरह से जो पहली पीढ़ी होगी उसमें 50% चांस जो है पुत्री के हैं, तो 50% चांस जो है वो किसके हैं, पुत्र होने के हैं। तो ये वाला जो है आप इसमें इसके आंसर में बना देंगे। नेक्स्ट देखिए प्रश्न 3 है, अमीनोसेंटेसिस जन्म से पहले बच्चे का लिंग धारण करने की एक तकनीक है। यह तकनीक हमारे देश में प्रतिबंधित है, ऐसा क्यों है? तो जन्म से पहले ही अगर लिंग जान लिया जाता है तो हमारे देश के लोग जो है, जो आप कह सकते हो अनपढ़ता के चलते या जो भी रीज़न है उसके चलते क्या है कि गर्भ में ही भ्रूण हत्या करा देते हैं लड़की का, ठीक है। तो इसीलिए यह तकनीक हमारे देश में प्रतिबंधित है, क्योंकि लोग गर्भ में लिंग जान लेते हैं और लड़कियों की हत्या करा दी जाती है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न 4 है, लिंग हमेशा आनुवांशिक रूप से निर्धारित नहीं होता, क्या आप इस कथन से सहमत हैं? एक उदाहरण देकर औचित्य सिद्ध कीजिए। तो कुछ जानवर जैसे घोंघा लिंग बदल सकते हैं और सरीसृप में तापमान से लिंग निर्धारित होता है, और यह दर्शाता है कि लिंग हमेशा आनुवांशिक रूप से निर्धारित नहीं होता है, ठीक है। तो ये आप आंसर लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 5 है, चित्र को पूरा करें। जो चित्र यहाँ पर पूरा करना है तो देखिए नर है XY, मादा है XX। अब यहाँ पे जो है देखिए यहाँ पे ये इसके साथ जो है क्रॉस पूरा होगा तो यहाँ पे X हो जाएगा, और ये वाला इसके साथ क्रॉस पूरा होगा तो यहाँ पे XY हो जाएगा। तो इस तरह से आपको इसको बस कंप्लीट कर देना है। तो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की साइंस की worksheet. I hope सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, have a nice day.